जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका फिर से एक नए एजुकेशनल वीडियो में। दोस्तों, अगर आप टैली बिगिनर हैं, टैली स्टार्ट करना चाहते हैं, आप accounting में वर्क करना चाहते हैं, कैरियर बनाना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि आज हम आपको tally E R P nine में ट्रांजैक्शंस करना सिखाएंगे, नया कंपनी बनाना सिखाएंगे, कैसे कोई सामान परचेस करके हम उसे स्टोर करते हैं और कैसे उस सामान को हम बेचते हैं, कितना सामान स्टॉक बचा हुआ है उसे चेक करते हैं और कैसे प्रॉफिट एंड लॉस देखते हैं। तो इन सारे टॉपिक्स को हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, आप वीडियो को स्किप मत करें और लास्ट तक देखें। तो दोस्तों, बिना देरी किए हुए आइए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम सीखेंगे कि tally E R P nine यानी टैली हम अपने कंप्यूटर में खोलते कैसे हैं। दोस्तों, टैली खोलने के लिए हमें यहाँ से कंप्यूटर के डेस्कटॉप स्क्रीन पे आइकन देखना होता है। अगर आपको इस तरह का tally E R P nine लिखा हुआ आइकन मिल जाए तो आप इस पर डबल क्लिक करेंगे तो टैली आपके कंप्यूटर के स्क्रीन में खुल जाएगा। अगर दोस्तों यहाँ पे अगर ये आइकन नहीं दिख रहे हैं, हो सके ये टैली का आइकन आपके कंप्यूटर में ना दिख रहे हो, तो आप स्टार्ट बटन पे जाएंगे और यहाँ पे टाइप करेंगे टैली। जैसे आप दोस्तों टैली लिखेंगे वैसे ये टैली कुछ इस तरह के इंटरफेस में आपको दिखाई देगा। यहाँ से लोगो बना होगा एक बुक की तरह, वाइट कलर का, आउटलाइन ब्लैक होगा और बीच में टैली नाइन लिखा होगा। तो इस पर अगर आप क्लिक करते हैं तो भी आपका टैली कुछ इस तरह के इंटरफेस में आपके स्क्रीन पे खुल जाता है। दोस्तों, जब पहली बार टैली आपके स्क्रीन पे खुलता है तो इस तरह से खुलता है, जहां पे आपको दो वर्जन में खोलने के लिए बोला जाएगा, एक एजुकेशनल और दूसरा लाइसेंस। तो इस दोनों मोड में जिस मोड में आप खोलना चाहते हैं आप खोल सकते हैं। लेकिन दोस्तों, अगर आप बिगिनर हैं, टैली स्टार्ट कर रहे हैं, तो आपको पैसे फंसाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप लाइसेंस मोड अभी ना लें, आप डायरेक्टली एजुकेशनल मोड आपको कंपनी दे रखा हुआ है, जहां से आप टैली को हर एक ऑप्शंस को आसानी से सीख पाएंगे। तो हमें अभी एजुकेशनल मोड में काम करना है। तो एजुकेशनल मोड पे जाकर के अगर हम क्लिक करते हैं तो इस तरह के इंटरफेस में टैली आपका खुल जाता है। दोस्तों, हो सके टैली में किसी दूसरे की कंपनी बाय डिफ़ॉल्ट खुल जाए, जैसे हम टैली खोले और किसी की कंपनी अगर उस कंपनी में पासवर्ड न लगा हुआ होता है तो वह डायरेक्टली बाय डिफ़ॉल्ट ऐसे खुल जाता है। जैसे आपको एबीसी नाम से कंपनी दिख रहा है, नेम ऑफ कंपनी। दोस्तों, कभी भी इस यहाँ पे अगर किसी कंपनी का नाम शो कर रहा है बोल्ड लेटर में, इसका मतलब होता है कि वो कंपनी आपका इस टैली में खुला हुआ है, जबकि मुझे किसी दूसरे के कंपनी में काम नहीं करना है, हमें एक न्यू फ्रेश तरीके से कंपनी बना करके तब वर्क करना सीखना है। तो दोस्तों, अगर आप भी टैली अगर खोल रहे हैं और किसी की कंपनी खुल जा रही है तो इसे बंद करने के लिए यहाँ से कंपनी इन्फो में क्लिक करेंगे, शर्ट बटन पे हम क्लिक करेंगे और कंपनी को यहाँ नाम आएगा ऑटोमेटिक, जो यहाँ नाम होगा वही नाम यहाँ पे शो करेगा। आप एक बार इंटर कर देंगे तो वो कंपनी यहाँ बंद हो जाएगी और यहाँ पे नेम ऑफ कंपनी के पास से उस कंपनी का नाम हट जाएगा। तो दोस्तों, अगर आपका पहली स्क्रीन इस तरह से खुल रहा है तो कोई बात नहीं है। अगर किसी का नाम दिख रहा है अगर नेम के पास, तो आप शट बटन पे क्लिक करके उसे बंद कर लें।
और बिल्कुल नए फ्रेश तरीके से वर्क करने के लिए एक नया कंपनी बनाएँ। इसके लिए क्रिएट ऑप्शन पे जाएँ, फिर इंटर बटन को प्रेस करें। दोस्तों, जब भी आप इंटर बटन को प्रेस करेंगे तो इस तरह का इंफॉर्मेशन एक आपको खुल करके मिलेगा, जिसमें आप अपने कंपनी का टोटल डिटेल्स भरेंगे और जिस नाम से आप कंपनी बनाना चाहेंगे वो नाम यहाँ डालेंगे, उसकी सारी डिटेल्स इंफॉर्मेशन डालेंगे और आपकी कंपनी बन करके तैयार हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों, हम एक जनरल स्टोर की कंपनी बना रहे हैं जिसमें हम एक लॉक्स साबुन एक हज़ार पीस बीस रुपये पर पीस के हिसाब से खरीद करके रखेंगे और उसमें से हम पचास पीस को बेचेंगे। ठीक है, तो ये हम कैसे कर पाएंगे, इसके लिए मुझे एक कंपनी बनानी पड़ेगी एबीसी जनरल स्टोर के नाम से। जनरल स्टोर। दोस्तों, ये कंपनी किसी भी नाम से हो सकती है, जो आप कंपनी का नाम रखना चाहेंगे वही आप नाम यहाँ पे टाइप करें। मेलिंग नेम सेम रहेगा, एड्रेस हम देवरिया डाल लेते हैं, D E O R I A, enter करते हैं। कंट्री इंडिया, स्टेट हम यहाँ से उत्तर प्रदेश को सेलेक्ट कर लेते हैं। पिन कोड नंबर यहाँ पे हम डाल लेते हैं। उसके बाद दोस्तों इंटर करके कॉन्टैक्ट, मोबाइल, फैक्स, ईमेल और वेबसाइट, ये दोस्तों कॉन्टैक्ट डिटेल्स होता है जिसको आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। तो यहाँ से पढ़ करके इसे डाल लीजिए। अब दोस्तों फाइनेंशियल ईयर आपसे पूछेगा, तो जिस फाइनेंशियल ईयर में आप काम कर रहे हैं, जैसे दोस्तों अभी फाइनेंशियल ईयर तेईस चल रहा है, तो फाइनेंशियल ईयर कभी भी स्टार्ट होता है ना, वो एक चार से ही स्टार्ट होता है, चौथा महीना में। तो हम एक चार तेईस ही डालेंगे। अगर चौबीस फाइनेंशियल ईयर आ जाए तो एक चार दो हज़ार चौबीस डालिए, पच्चीस आ जाए तो एक चार दो हज़ार पच्चीस डालें। तो इस तरह से हम फाइनेंशियल ईयर डाल लेते हैं। टैली वोल्ट पासवर्ड में कुछ नहीं करना है दोस्तों। यहाँ पे पासवर्ड का ऑप्शन तो लिखा हुआ है, लेकिन इससे पासवर्ड नहीं लगता है। इससे जो है कि ये कंट्रोल कुछ अलग तरीके से आपके टैली को जनरेट करता है। तो यहाँ पे हम पासवर्ड ना डालेंगे। अगर हम पासवर्ड डालना ही चाहेंगे तो सिक्योरिटी कंट्रोल को यस करेंगे, इसमें यस लिखेंगे, इंटर करेंगे। अब यूज़र नेम पूछेगा, जिसको नेम ऑफ एडमिनिस्ट्रेटर बोलते हैं, तो अपना नाम डालेंगे, जैसे हम अपना नाम मनीष डाल लेते हैं। एक पासवर्ड डाल लेते हैं, पासवर्ड को हम रिपीट कर लेते हैं और एजुकेशनल मोड और एडिट फीचर्स, इस दोनों ऑप्शन को नो रखेंगे। उसके बाद बेस करेंसी इंफॉर्मेशन में ये सारे डिटेल्स, यानी कौन से डिटेल्स, तो आपके कंट्री का डिटेल्स, जो करेंसी का आपके कंट्री का करेंसी है उसकी डिटेल्स आपको यहाँ पे दिखाई देगी। तो कभी भी कंट्री करेंसी डिटेल्स में आपको कोई छेड़छाड़ नहीं करना है, डायरेक्ट इंटर करके एक्सेप्ट कर लेना है। अब जैसे एक्सेप्ट कर लेंगे तो यहाँ पे कंपनी का यूज़र नेम, यानी आप जो यूज़र नेम डाले हैं वो नाम आप डालिए, फिर इंटर कीजिए। आप जो पासवर्ड डाल रखे हैं वो पासवर्ड डाल करके इंटर कीजिए। अब जो कंपनी खुली वो आपकी कंपनी खुली, ABC general, G E N E R L general store के नाम से।
अब दोस्तों हम इसके बटन प्रेस करते हैं तो गेटवे ऑफ टैली में आ जाएंगे। अगर हम कंपनी इन्फो में जाते हैं, अगर इस तरह का इन्फॉर्मेशन आपको दिखाई दे कंपनी इन्फो, तो कीबोर्ड के लेफ्ट हैंड साइड में सबसे ऊपर एस्केप का बटन होता है, आप उसको प्रेस करें तो आप गेटवे ऑफ टैली में आ जाएंगे। अब ये आपकी कंपनी की सारी डिटेल्स है, एक चार तेईस से इकतीस तीन चौबीस तक आप आसानी से काम करेंगे, यानी इस डेट के अंदर तक की एंट्री आप आसानी से करेंगे। कंपनी की आपकी नाम यहाँ परमानेंटली शो करता रहेगा। अब जो भी काम करना होता है उसके लिए मुझे ये वाउचर्स यूज़ करने पड़ते हैं, ट्रांजैक्शन यूज़ करने पड़ते हैं, मास्टर्स यूज़ करने पड़ते हैं और देखने के लिए रिपोर्ट यूज़ करने पड़ते हैं। तो दोस्तों एक एक करके हम सारी चीज़ों को देखेंगे। फिलहाल मेरी एबीसी जनरल स्टोर के नाम से कंपनी बन चुकी है। अब दोस्तों हम इसमें सीखेंगे एक लॉक्स साबुन है जिसे 1000 पीस मुझे खरीदना है बीस रुपये पर पीस के हिसाब से, तो इसकी एंट्री हम इस टैली में कैसे करेंगे। दोस्तों अभी तक हमने सीखा कि टैली में हम अपने नाम से कंपनी कैसे बनाएंगे। अब दोस्तों हम सीखते हैं कि कोई सामान परचेज करके हम इसमें एंट्री उसकी कैसे करेंगे। इसके लिए हमें लेज़र की कुछ ज़रूरत पड़ेगी। तो अकाउंट्स इन्फो में जाएंगे, यहाँ से हम लेज़र पे जा कर के क्लिक करेंगे, फिर क्रिएट बनाने के लिए क्रिएट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। एक लेज़र बनाएंगे हम सेल्स के नाम से। सेल्स के नाम से क्यों बनाएंगे? क्योंकि सामान मुझे बेचना है, तो सेल्स का मतलब होता है बेचना, तो इसलिए हम सेल्स के नाम से एक लेज़र बनाएंगे। अब यहाँ पे पूछेगा अंडर, तो अंडर लिस्ट ऑफ ग्रुप का एक बॉक्स भी खुलेगा आपको राइट हैंड साइड में। तो यहाँ से अगर सेल्स की आप लेज़र बना रहे हैं तो सेल्स अकाउंट में जाता है, तो सेल्स अकाउंट पे क्लिक करके इंटर करना है। Inventory value are affected yes रहेगा, ये बाय डिफ़ॉल्ट हो जाता है और इंटर करके इसे हम फाइनल एक्सेप्ट कर लेते हैं। अब दोस्तों एक नाम और लिखेंगे परचेज के नाम से। इंटर करके अगर हम फिर अंडर के पास आते हैं तो यहाँ लिस्ट ऑफ ग्रुप से मुझे परचेज अकाउंट को सेलेक्ट करना पड़ता है, क्योंकि परचेज अंडर परचेज अकाउंट में ही जाता है। दोस्तों कभी भी आप लेज़र बनाएं तो आप जल्दीबाजी में ना बनाएं, क्योंकि लेज़र अगर आपकी गलती हो जाती है, मतलब गलत हो जाती है, तो सारे ट्रांजेक्शन्स आपके बिगड़ सकते हैं। इसलिए लेज़र को हमेशा सोच समझ के ही बनाएं। तो परचेज अंडर परचेज अकाउंट में जाएगा। Inventory value are affected option by default yes हो जाता है और यस ही रहेगा ये। इंटर करके हम इसे एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो आपके पास परचेज और सेल्स दो लेज़र हो गए। सामान आप खरीदेंगे इसलिए आपने परचेज का बनाया, सामान आप बेचेंगे इसलिए सेल्स का बना। तो दो लेज़र की ज़रूरत थी मेरे, तो मैंने यहाँ पे दो लेज़र बना लिया। अब एस्केप से बैक जाएंगे, कीबोर्ड का एस्केप बटन प्रेस करके। तब तक बैक जाना है जब तक आप गेटवे ऑफ टैली में आ जाए। तो आप एस्केप करके गेटवे ऑफ टैली में आ जाना है। अब आपको इन्वेंट्री इन्फो में जाना है, इंटर करना है। अब इंटर करने के बाद आपको क्या चीज़ बेचना है, तो लॉक्स साबुन बेचना है। तो लॉक्स बेचना है तो वह क्या चीज़ में बिकेगा, आप साबुन को पीस में बेचेंगे ना, तो इसके लिए यूनिट ऑफ मेज़र में जाएंगे और यहाँ से क्रिएट करेंगे। क्या क्रिएट करेंगे, तो पीसीएस, क्योंकि सामान जो बिकेगा उसका सिंबल पीसीएस रहेगा। पूरा नाम पीआईसीई होता है। डेसिमल पैलेस यानी दशमलव के बाद जीरो अंक होता है, क्योंकि एक दो तीन चार में जो है कि पीस में दशमलव का कोई वैल्यू नहीं होता है, तो ये जीरो रहेगा और इसे हम एक्सेप्ट करेंगे।
एस्केप से हम बैक जाएंगे। अब सामान का नाम बनाएंगे स्टॉक आइटम में जा करके, तो हम स्टॉक आइटम को यहाँ से इंटर करके खोल लेंगे, फिर क्रिएट करेंगे। स्टॉक आइटम में हम बनाते हैं लॉक्स साबुन का नाम, L U X, right, Lux. Enter करेंगे, अंडर हम इसे प्राइमरी में डालते हुए आगे बढ़ेंगे तो यूनिट हम इसका यहाँ से पीस को डाल लेंगे, स्टैंडर्ड रेट को नो करेंगे और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। तो लॉक्स साबुन मेरा बन जाता है। दोस्तों अगर एक और बनाना चाहते हैं तो हम रीन का भी बना लेते हैं। इंटर करेंगे, अंडर प्राइमरी में यूनिट हम पीस डाल करके स्टैंडर्ड रेट को नो रखते हुए हम ओपनिंग बैलेंस में कुछ नहीं डालेंगे और एक्सेप्ट कर लेंगे। तो दोस्तों मेरे पास दो प्रोडक्ट हो गए, एक लॉक्स का और एक रीन का। दोनों का हम एक एक हज़ार पीस खरीदेंगे बीस बीस रुपये पर पीस के हिसाब से। तो इसके लिए मुझे एस्केप से बैक जाना होगा। अब दोस्तों जो सामान आप खरीदना चाह रहे हैं उसकी आइटम बन चुकी है। अब आपको क्या करना है, खरीदने के लिए ट्रांजैक्शंस का यूज़ करेंगे accounting वाउचर का। तो accounting वाउचर में जाकर के अगर इंटर करते हैं तो इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। जबकि मुझे परचेज करना होता है तो हम यहाँ से शॉर्टकट परचेज पे क्लिक करते हैं। जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे मेरा यहाँ पे परचेज का ऑप्शन खुलेगा और suppliers invoice number, date, party का नाम, ledger, name of item, quantity, rate और अमाउंट, जैसे ये सारे चीज़ आपसे पूछे जाएंगे कि क्या आप परचेज कर रहे हैं, इस फॉर्म को आप भरिए। तो इनवॉइस नंबर हम एक डालते हैं, डेट आज का डालते हैं, पार्टी नेम में हम कैश ही डाल लेते हैं। कैश का मतलब होता है हम कैश खरीद रहे हैं, किसी पार्टी का नाम नहीं डाल रहे हैं। अब दोस्तों परचेज लेज़र पूछा जा रहा है तो परचेज का लेज़र यहाँ डाल लेना है आपको, ये ऑलरेडी बना हुआ है आपके पास। अब दोस्तों नेम ऑफ आइटम, दो आइटम है मेरे पास, एक लॉक्स है एक रीन है। तो लॉक्स पे क्लिक करेंगे, डिस्क्रिप्शन में कुछ नहीं लिखना है, इंटर करना है। क्वांटिटी एक हज़ार पीस, राइट। एक का दाम बीस रुपया, रेट पूछ रहा है तो रेट बीस रुपये पर पीस के हिसाब से बीस हज़ार का सामान हुआ। कोई फार्मूला यूज़ नहीं करना है, डायरेक्ट इंटर कीजिएगा, ऑटो कैलकुलेट हो जाता है आपका अमाउंट। फिर इंटर करने के बाद आर I N ऋण लिखेंगे तो ऋण यहाँ सेलेक्ट हो जाएगा। डिस्क्रिप्शन कुछ नहीं लिखना है, इंटर करना है। कितना क्वांटिटी है ऋण का, तो एक हज़ार पीस। इसकी भी रेट बीस के रेट से ही है। अगर रेट चेंज होती है तो सपोज चेंज कर लीजिए, मान लिया जाए पच्चीस के रेट से है तो टोटल प्राइस यहाँ पच्चीस हज़ार। इंटर करेंगे, अब कोई सामान नहीं है तो एक बार और इंटर करेंगे, कर्सर अमाउंट के पास जाएगा, फिर इंटर करेंगे तो नरेशन के पास जाएगा कर्सर। अब यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा बीइंग परचेज, इसलिए लिखेंगे ताकि फ्यूचर में आपको ज़रूरत पड़े तो इसको देख करके पता चले कि हाँ इतना सामान आपने परचेज किया था, खरीदा था, आपकी एंट्री सही है। तो आप यहाँ पे बीइंग परचेज लिखेंगे और इंटर करके एक्सेप्ट कर लेंगे। अब दोस्तों ये परचेज की ट्रांजैक्शन हो जाती है। अगर आप इस सामान को स्टोर में देखना चाहते हैं कि जो मैंने सामान एंट्री किया, एक्सेप्ट कर लिया, ये सामान कहाँ पे जाकर स्टोर हुआ, तो हम एस्केप से बैक जाएंगे। बैक जाने के बाद यहाँ से डिस्प्ले में जाएंगे। डिस्प्ले में जाने के बाद आपको जाना है यहाँ से स्टेटमेंट ऑफ इन्वेंट्री में, यहाँ पे ऑप्शन दिखाई देगा स्टेटमेंट ऑफ इन्वेंट्री इंटर करेंगे। अब जाएंगे स्टॉक क्यूरी में। क्यूरी में जाने के बाद हम लॉक्स को अगर सेलेक्ट करते हैं और इंटर करते हैं तो लॉक्स का 1000 पीस यहाँ पे आपको दिखाई देगा। अगर हम स्केप करके ऋण को सेलेक्ट करके इंटर करते हैं तो ऋण का भी 1000 पीस यहाँ पे दिखाई देगा। तो ये जो सामान बचा हुआ होता है वो यहाँ पे दिखाई देता है। तो यहाँ पे वही सामान दिखाई देगा जो आपके पास अवेलेबल है। तो 1000 पीस अभी अवेलेबल है। हम स्केप से बैक जाते हैं। अब दोस्तों बारी आती है बेचने की। अब इस सामान में से कुछ सामान हम बेचना चाहेंगे तो फिर गेटवे ऑफ tally में एस्केप बटन करके आएंगे, accounting वाउचर में जा करके इंटर करेंगे। बेचने के लिए यहाँ से सेल्स बटन पे क्लिक करेंगे, सेल्स खुलेगा, रसीद नंबर डालेंगे, इंटर करेंगे। पार्टी नेम हम कैश डाल करके ही इंटर करेंगे, इंटर करके नीचे आएंगे। अब यहाँ से सेल्स का लेज़र पूछेगा तो सेल्स का लेज़र बना हुआ है, इंटर कीजिएगा, ये ऑटोमेटिक आ जाएगा। ऋण का यहाँ पे भी दिखाई देता है दोस्तों, अगर आप कहीं नहीं भी जाते हैं देखने और जब सामान आप बेचने जाएंगे वहाँ पे भी आपको इंडिकेट करेगा कि कौन सा सामान कितना अवेलेबल आपके पास है। तो लॉक्स का हज़ार और ऋण का हज़ार, दोनों का एक एक हज़ार है। तो लॉक्स का हम यहाँ पे बेच रहे हैं सपोज 20 पीस, रेट बेच रहे हैं 30 के रेट से 600 का, और ऋण को बेच रहे हैं हम यहाँ पे सपोज 50 पीस और रेट बेच रहे हैं 35 के रेट से 1750 का। टोटल पैसा 2350 रुपया होता है, टोटल सामान 70 पीस होता है। और इंटर करने के बाद नरेशन टाइप करेंगे बीइंग सोल्ड, मतलब ये सामान बिक गया, और इंटर करके हम इसे एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों ये सामान आपका बिक चुका है। अब अगर आप देखना चाहते हैं कि मेरे पास कितना बचा हुआ है तो हम एस्केप से बैक जाएंगे, डिस्प्ले में जाएंगे, स्टेटमेंट ऑफ इन्वेंट्री में जाएंगे, स्टॉक क्यूरी को सेलेक्ट करेंगे। अगर हम लॉक्स को सेलेक्ट करके एंटर करते हैं तो 980 बताएगा, अगर हम ऋण को सेलेक्ट करके एंटर करते हैं तो 950 बताएगा। यही चीज़ दोस्तों अगर आप ट्रांजैक्शन अपना देखना चाहते हैं कि जो ट्रांजैक्शंस मैंने किया यानी जो मैंने बनाया क्वेश्चंस वो कहाँ है, तो उसके लिए हमें डिस्प्ले में जाना है, इंटर करना है, then डेबुक में जाना है और इंटर करना है। तो ये दोनों क्वेश्चन यहाँ पे आपको दिखाई देगा कि सेल्स आपने किया 2350 का, परचेज किया आपने 45,000 का। अब दोस्तों इसको डिटेल्स में देखना है तो इंटर करके आप डिटेल्स में देख सकते हैं कि आपने 2350 का क्या सेल्स किया। अब दोस्तों यहाँ पे आपको दिखाई देगा कि आपने लॉक्स इतना परचेस किया, ऋण इतना परचेस किया, सॉरी सेल्स किया। तो लॉक्स आपने इतना सेल्स किया और ऋण इतना सेल्स किया। अगर यही चीज़ परचेज में देखना है तो परचेज पे क्लिक करके एंटर करेंगे तो लॉक्स आपने इतना परचेज किया, ऋण आपने इतना परचेज किया, कुल इतना अमाउंट का। तो यहाँ से आप देख सकते हैं। दोस्तों आप अगर चेंज भी करना चाहते हैं तो यहीं पे चेंज कर सकते हैं। तो इस तरह से हम लोग परचेज और सेल्स की ट्रांजैक्शंस करते हैं। अगर हम इसका बिल निकालना चाहते हैं तो आपको डिस्प्ले में जाना पड़ेगा, फिर डेबुक में जाना पड़ेगा, सेल्स के ट्रांजैक्शंस को खोलना होगा, अल्ट के साथ पी बटन प्रेस करना होगा, अल्ट और पी, तो ऑटोमेटिक प्रिंट का ऑप्शन आएगा। यहाँ से अगर आप प्रिंट बटन पे क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिक आपके प्रिंटर के थ्रू प्रिंट आउट हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से हम लोग अगर आप tally में बिगिनर है, स्टार्ट कर रहे हैं, तो इस वीडियो को आप देखिए और स्टेप बाय स्टेप अपने कंप्यूटर में इसे सॉर्ट आउट कीजिए, बनाइए। फिर दोस्तों हम लोग मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।